जो लोग वेट लॉस के लिए स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करते हैं उन्हें कई बार समझ नहीं आता है इवनिंग स्नैक्स के टाइम क्या खाना चाहिए। अब दिन भर कोई फ्रूट्स और सब्जी खा नहीं सकता ना, तो हेल्दी और टेस्टी स्नैक्स में क्या खाए जो कम oily, cholesterol free, low fat, इन सब चीजों से फ्री हो। मखना एक ऐसा चीज है जो खाने में काफी लाइट वेट और हेल्दी भी है। मखना के सिवा इसका कॉमन नाम है प्रिकली वाटर लिली और इसका बॉटनिकल नाम है यूरेल फिरॉक्स। क्योंकि मखना के बारे में काफी लोग जानते नहीं है, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी मखना खाने से कैसे वेट लॉस होता है और ये भी बताऊंगी कि वेट लॉस के लिए मखना कैसे खाने चाहिए। लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल लिव लॉन्ग हेल्थ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब देखते हैं कि मखना किस तरह वेट लॉस करता है। मखना में कैलोरी। मखाना ऐसा स्नैक्स है जिसमें बहुत कम कैलोरीज है, लो फैट और बिना कोलेस्ट्रॉल का है। शायद ऐसा कोई और स्नैक्स नहीं होगा जो हेल्थ के लिए अच्छा और कम कैलोरीज वाला हो। 50 ग्राम ड्राई रोस्टेड मखाना में सिर्फ 180 कैलोरीज होती है और इसमें अनसैचुरेटेड फैट और सोडियम भी नहीं होता है। मखाना की इन स्पेशलिटी की वजह से काफी पॉपुलर वेट लॉस स्नैक है। मखाना में पोषण। मखाना साइज में छोटे और वेट में लाइट होते हैं, इसीलिए ऐसा लगेगा कि इसमें कोई पोषण की चीजें नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। मखाना में प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स की क्वांटिटी बहुत होती है। साथ ही मखाना कम ऑयली और कोलेस्ट्रॉल फ्री होने के कारण हार्ट पेशेंट्स के लिए काफी अच्छा है। और मखाना में आयरन बहुत होता है, जिससे ब्लड में हीमोग्लोबिन फॉर्म होने में मदद होती है। अब जानते हैं कि वेट लॉस के लिए मखाना कैसे खाना चाहिए। वेट लॉस के लिए घर पे बने मखाना खाना ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि वो कम ऑयली और बिना आर्टिफिशियल फ्लेवर्स के होंगे। जब आप घर पे मखाना बनाएं तब थोड़ा सा घी डाल सकते हैं जिससे टेस्ट आएगी, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि मखाना बिना फैट्स का होता है और उसमें ज्यादा घी डाल देंगे तो कोई मतलब नहीं रहेगा डाइट का। इसीलिए थोड़ा सा ही घी डालें और मखाना धीमी आंच पे भून ले। साथ ही मखाना को टेस्टी बनाने के लिए उसमें पुदीना, कड़ी पत्ता, चाट मसाला ये यूज कर सकते हैं, लेकिन आप ये तेल में बनाएंगे तो तेल से कैलोरी बढ़ेगी, इसीलिए मसाले के साथ बनाने में भी थोड़ा घी डालें। और हमारे बॉडी को तो अच्छे फैट की जरूरत भी होती है, तो थोड़ा घी खाने से अच्छा फैट मिलेगा। जैसे आपने देखा कि मखाना में बहुत कम कैलोरी है और अनसैचुरेटेड फैट है और इसीलिए ये काफी हेल्दी स्नैक है। इसके सिवा आप स्नैक टाइम पे वेफर्स, फरसान जैसी चीजें खाएंगे तो वो बहुत ऑयली और डाइजेस्ट होने में हैवी होते हैं, लेकिन मखाना लाइट वेट होने के कारण इजीली डाइजेस्ट होता है और आपको ज्यादा भूख भी नहीं लगेगी, जिससे वेट भी कम और मेंटेन रहेगा। मखाना खाने से मेटाबॉलिज्म लेवल भी बूस्ट होता है और हाँ, मखाना उपवास के दिन भी खा सकते हैं। तो आपके इस वीडियो पे क्या व्यूज है हमें कमेंट में जरूर बताइए और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।